तो दोस्तों आज है नाइन्थ अप्रैल 2023, कल टेंथ अप्रैल मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा था मार्केट में बहुत ही शानदार रिकवर हुआ था। स्पेशली अगर हम बात करें थर्सडे के दिन जहां पे NIFTY 50 क्लोजिंग दिया था 17,599 पॉइंट पे, लगभग 0.24% तेजी के साथ। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट को ट्रिगर कर सकता है। तो दोस्तों इस बारे में आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट रिकवर करेगा, ऊपर की तरफ मूव करेगा, NIFTY जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स है उसको ब्रेक करके ऊपर पहुंच जाएगा या फिर से गिरावट शुरू होगा। तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। अब चलिए एक एक करके जो इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स हैं वो आपके सामने मैं रखता हूं। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स है कॉर्पोरेट अर्निंग। तो जैसे कि आपको मालूम है थर्टी फर्स्ट मार्च को ना केवल एक फाइनेंशियल ईयर खत्म हुआ बल्कि क्वार्टर फोर भी खत्म हुआ। तो हर एक कंपनी दोस्तों अपना क्वार्टर फोर का जो रिजल्ट है अभी प्रेजेंट करना शुरू कर देगा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे कुछ बड़े कंपनीज, कुछ बड़े बैंक्स का रिजल्ट आउट होगा अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे। जैसे कि आप, आप देख सकते हो इंडिया का largest IT company TCS result present करेगा ट्वेल्व ऑफ अप्रैल के दिन। उसके बाद इन्फोसिस भी रिजल्ट प्रेजेंट करेगा उसके नेक्स्ट डे थर्टीन ऑफ अप्रैल के दिन। साथ ही साथ दोस्तों इंडिया का largest private sector bank HDFC bank का भी रिजल्ट आउट होगा अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे 15 तारीख को। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल के साथ जुड़े रहना दोस्तों। जब भी ये सारे कंपनीज या बैंक्स अपना अपना क्वार्टर फोर का रिजल्ट प्रेजेंट कर देगा तुरंत मैं आपको वीडियो के रूप में शेयर कर दूंगा। तो ऑफकोर्स यहाँ पे हमने इसके पहले भी देखा कि जब रिजल्ट का सेशन चलता है मार्केट में तो मार्केट थोड़ा बहुत वॉलेटाइल भी रहता है, बट कुछ कुछ समय थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ भी मूवमेंट देखने को मिलता है। वो डिपेंड करता है कैसा अर्निंग आ रहा है कंपनीज या बैंक्स का, ठीक है। तो ऑफकोर्स यहाँ पे आपको ट्रेडिंग वीक पे ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेगा। तो मार्केट में थोड़ा बहुत वॉलेटाइल होने का भी चांस है, थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ मूव करने का भी चांस है। बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे दोस्तों 12 तारीख को डेट नोट कर लीजिए, ट्वेल्व ऑफ अप्रैल इंडिया का सॉरी इंडिया का सीपीआई इन्फ्लेशन डेटा प्रेजेंट ये इस बार करेगा। और लास्ट दो दो बार हमने देखा आरबीआई का जो टॉलरेंस लेवल 6% उसके ऊपर आया था। जैसे कि आप देख सकते हो लास्ट बार कितना आया था 6.4%। तो इस बार जो एक्सपेक्टेशन है मार्केट का कि यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ ब्रोकरेज कंपनीज की तरफ से यहाँ पे स्टेटमेंट आया कि इंडिया का जो इन्फ्लेशन है इस बार से फाइव पॉइंट सेवन परसेंट के आसपास आने का चांस है और आरबीआई का जो एक्सपेक्टेशन है इस बार कि 5.94% का आने का चांस है। तो आरबीआई इसके पहले भी हमने देखा था कि कम ज़्यादा 4% के आसपास जो कि इन्फ्लेशन की यहाँ पे मेंटेन करने की कोशिश करेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो प्लस माइनस टू परसेंट, तो लगभग ऊपर की तरफ 6%, नीचे की तरफ 2%, मतलब नीचे 2% से लेकर 6%, इसी जो रेंज है इसी के आसपास आरबीआई कोशिश करेगा इंडिया का जो इन्फ्लेशन है उसको मेंटेन करना। बहुत अच्छी बात है क्योंकि जो आरबीआई का टॉलरेंस लेवल है 6% से अभी बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं है। इस बार अगर 6% के नीचे आ गया तो कहने के दोस्तों ये सारी चीज़ भी मार्केट को थोड़ा ऊपर की तरफ पुश करने में पूरा पूरा हेल्प जरूर करेगा।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अब देखिए ना केवल इंडिया के इन्फ्लेशन बल्कि यूएस का भी इन्फ्लेशन यहाँ पे डेटा प्रेजेंट करेगा दोस्तों ट्वेल्व ऑफ अप्रैल। तो आप समझ सकते हो ट्वेल्व अप्रैल और उसके नेक्स्ट डे थर्टीन अप्रैल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि जब रात को ट्वेल्व अप्रैल के दिन यहाँ पे यूएस का सीपीआई इन्फ्लेशन प्रेजेंट करेगा, नेक्स्ट डे मतलब thirteen of April Indian market में उसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अब सिर्फ यही नहीं, एफओएमसी मिनट्स भी है। आप पूछोगे एफओएमसी मिनट्स मतलब क्या? कुछ दिन तो पहले हमने देखा एफओएमसी मीटिंग हो चुका है, तो एफओएमसी मीटिंग का पहले एफओएमसी मिनट्स होता है। तो बेसिकली एफओएमसी मीटिंग में क्या कुछ होगा, मतलब नेक्स्ट एफओएमसी मीटिंग में उसका थोड़ा बहुत यहाँ पे हिंट दिया जाता है फेडरल रिजर्व द्वारा। तो जिस वजह से ये जो डे है बारह तारीख को ट्वेल्व ऑफ अप्रैल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। और लास्ट बार भी हमने देखा यूएस का जो इन्फ्लेशन रेट है वो थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ था, फिर भी जो टॉलरेंस लेवल था मतलब फेडरल रिजर्व का उसके आस पड़ोस भी नहीं था, तो जिस वजह से बहुत ज़्यादा यहाँ पे मायने रखेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों एफ आई एस। अब देखिए लास्ट ट्रेडिंग वीक पे जैसे जैसे मार्केट में ऊपर की तरफ मूवमेंट शुरू हो चुका है वैसे वैसे एफ आई एस का भी खरीदारी देखने को मिला, जो कि बहुत अच्छी बात है। जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग वीक पे मतलब देखिए तीन दिन था, क्योंकि ऑफकोर्स यहाँ पे मार्केट दो दिन बंद था हॉलीडे की वजह से, तो तीन ही दिन के अंदर लगभग एफ आई एस ने सोलह सौ करोड़ का परचेस कर लिया इंडियन मार्केट के अंदर, जो कि इसके पहले मतलब प्रीवियस अगर हम बात करें ट्रेडिंग वीक पे लगभग दो हज़ार दो सौ तैंतालीस करोड़ का जो कि यहाँ पे परचेस किया था इंडियन मार्केट के अंदर। तो कहीं ना कहीं दोस्तों एफ आई एस का वापसी फिर से में इंडियन मार्केट में देखने को मिला। अब देखिए इसको फ़ायदा उठा के जो कि यहाँ पे लगातार पहले बाई कर रहा था, मत-, मतलब हमारे डी I S ने लगातार अभी सेल किया। अब देखिए कुछ हद तक यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना भी बनता है, क्योंकि जब मार्केट नीचे था उस टाइम पे हमने देखा था मार्केट को बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी किया था डी I S ने, और इस बार थोड़ा बहुत यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करता हुआ नजर आया। नेक्स्ट अगर हम बात करें ऑयल प्राइस, तो देखिए बीच में ऑयल प्राइस तो भैया बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, क्योंकि उसके पहले हमने देखा था ऑलमोस्ट 80 डॉलर पर बैरल के नीचे चल रहा था, और लास्ट ट्रेडिंग वीक पे जो डब्ल्यू टी आई क्रूड या बोल सकते कि ब्रेंट क्रूड का जो प्राइस है वो करीब करीब 80 क्रॉस कर चुका है, और ब्रेंट क्रूड तो छोड़ ही दीजिए 85 86 के आसपास ट्रेड कर रहा था। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ऑयल प्राइस के ऊपर भी बहुत कुछ यहाँ पे डिपेंड करेगा अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स जो कि मार्केट को ट्रिगर कर सकता है अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे। खास करके यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि इंडिया का सीपीआई इन्फ्लेशन, उसके साथ साथ यूएस का एफओएमसी मिनट्स और यूएस का इन्फ्लेशन, साथ साथ जो ये कॉर्पोरेट अर्निंग आउट होगा इसका भी इंपैक्ट आपको जरूर देखने को मिल सकता है मार्केट के अंदर। क्योंकि आप देख लीजिए टीसीएस की बात करें, इन्फोसिस की बात करें, एचडीएफसी बैंक, ये तीनों ही शेयर दोस्तों जो कि निफ्टी फिफ्टी की टॉप टेन वेटेज वाली शेयर है उस लिस्ट में शामिल है। तो जिस वजह से कहने कि इसका भी इंपैक्ट आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे। नेक्स्ट चलिए थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट का हालचाल देख लेते हैं, क्योंकि लास्ट डे फ्राइडे के दिन गुड फ्राइडे की वजह से ना केवल इंडियन मार्केट बल्कि यहाँ पे यूएस मार्केट भी क्लोज था। बट उसके पहले थर्सडे के दिन जो कि Dow Jones most important index US का, उसमें एकदम मार्जिनल क्लोजिंग हुआ, मतलब एंड के समय कोई बहुत बड़ा तेजी या गिरावट देखने को नहीं मिला। बट अच्छी बात यह है आईटी सेक्टर के लिए खास करके नैस्डैक के अंदर थर्सडे के दिन लगभग 0.76% ऊपर आके क्लोजिंग दिया। ना केवल 0.76% ऊपर आके क्लोजिंग दिया बल्कि नैस्डैक जो कि एक दो दिन के लिए 12,000 का जो इंपॉर्टेंट लेवल था इसके नीचे पहुंच गया था, कहीं ना कहीं इस लेवल को मेंटेन करते हुए इसके ऊपर आके फिर से क्लोजिंग दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब हो सकता है कि कल इसका इंपैक्ट आपको आईटी सेक्टर की कुछ बड़े कंपनीज जैसे कि टीसीएस, इन्फोसिस, विप्रो, एचसीएल जैसे शेयर के अंदर जरूर देखने को मिल सकता है।
नेक्स्ट दोस्तों चलिए थोड़ा सा adani ग्रुप के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आया आज की डेट पे, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो अपडेट आप देख सकते हो आज दोपहर डेढ़ बजे का लेटेस्ट अपडेट है कि Adani group brand custodian Aman Kumar step down from NDTV. तो बेसिकली adani ग्रुप जो कि हमने देखा लास्ट ईयर एनडीटीवी को खरीद लिया था, तो एनडीटीवी का ही एक बहुत बड़ा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, ठीक है, जिनका नाम है यहाँ पे आप देख सकते हो अमन कुमार सिंह, तो इन्होंने यहाँ पे रेजिग्नेशन दे दिया है एनडीटीवी से। तो इसका इंपैक्ट आपको कल जरूर एनडीटीवी के शेयर में जरूर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि एसबीआई की चेयरमैन की तरफ से यहाँ पे जो adani ग्रुप है उनके ऊपर कुछ ऐसा स्टेटमेंट दिया। देखिए, से SBI chairman Dinesh Kumar Khara, Adani group maintaining debt repayment obligations, no concern over cash flows of group entities. तो उनका मतलब कहना का मतलब ये है कि adani ग्रुप लास्ट कुछ महीनों से हमने देखा जब से हिंडनबर्ग ने एलिगेशन किया था यहाँ पे adani ग्रुप के ऊपर, तब से लेकर अभी तक लगातार डेट के ऊपर बहुत अच्छे काम कर रहा है, लगातार डेट को रिड्यूस करने के लिए, कम करने के लिए लगातार स्टेप कर रहा है, उसके ऊपर एक्शन ले रहा है। बट कंपनी का जो कैश फ्लो है दोस्तों वो आज भी पहले जैसा ही है, इवन आप बोल सकते हो थोड़ा बहुत और भी पुअर बन चुका है। तो यहाँ पे सीधे साधा जो एसबीआई के चेयरमैन है उनका कहना यह है कि कंप-, मतलब जो adani ग्रुप है डेट के ऊपर तो अच्छे से काम कर रहा है, not, not डाउट यहाँ पे, बट उनको यहाँ पे थोड़ा कंसर्न है कैश फ्लो को लेके, मतलब कैश फ्लो के ऊपर भी आगे काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, अ, यहाँ पे adani ग्रुप को। तो इन्होंने इस टॉपिक के ऊपर थोड़ा सा यहाँ पे मेंशन किया। तो इस बारे में आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी के ऊपर। तो देखिए अभी तो फिलहाल शाम के वक्त है, इसके बाद बहुत सारे और भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगा। सारे न्यूज़ को इकट्ठा करके साथ साथ टेक्निकल चार्ट पैटर्न एनालिसिस करते हुए एक वीडियो आज रात साढ़े दस बजे की टाइम पे मैं पोस्ट कर दूंगा इसी चैनल के ऊपर। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। कल किस तरह मार्केट रह सकता है, ऊपर कहाँ पे रेजिस्टेंस है, नीचे कहाँ पे सपोर्ट है, सब कुछ डिटेल उस वीडियो में मैं जो कि कवर कर दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। आपका कोई क्वेरीज है, आ, कोई क्वेश्चन है मेरे से पूछना है, कमेंट के थ्रू आप पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।